नमस्कार डॉक्तर अपुर वायरवीदा में आपका हादिक स्वागत है निमोनिया फेपडों को प्रभावित करने वाली एक गंवीर बिमारी है इससे पेड़े थोनी पर फेपडों में पानी भर जाता है और उसमें सूजन आ जाती है ये बिमारी एक या दोनों फेपडों में हो सकती है निमोनिया की असली कारणों में बैक्टीरिया और वायरस का नाम सबसे पहले आता है निमोनिया होने पर फेपडों में मुझूद वायू थैली में हवा या मवाद भर जाता है इस वज़र से मरीज को खासने और सांस लेने में पनिशानी होती है साथ ही सीने में दर्द भी हो सकता है समय पर इस विमारी का उपचार नहीं करने पर मरीज की मौद तक हो सकती है आए जानते हैं निमोनिया से रहत पाने के कुछ घरेलू उपायों के बारे में विश्राम, शरीर को ठीक होने के लिए पर्याप्त विश्राम दे, निमोनिया के दोरार विश्राम बहुत महत्पूर होता है पानी पीएं, शरीर को पर्याप्त मात्रा में पानी पिलाएं, जिससे शरीर के टॉक्सिंस बाहर निकलेगे और शरीर की नमी बनी रहेगी गरम पे, गरम चाई, सूप, यंद शहद और निवो के साथ गरम पानी पीने से गले की खराश कम होती है और कफ निकलता है भाप ले, भाप लेने से सास की नदी साफ होती है और स्वास लेने में साहता मिलती है अद्रक और हल्दी अद्रक और हल्दी का सेवन करने से शरी की प्रतिरोधी शम्ता बढ़ती है अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लिस हमारे वीडियो को लाइक और शेयर सरूम करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तन्यवाद